नमस्कार, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। घर बनाने के लिए बहुत सारे मटेरियल का यूज किया जाता है, बट इन सभी मटेरियल में से एक बहुत ही इंपॉर्टेंट मटेरियल है जिसका नाम है कंक्रीट। और कंक्रीट बनाने के बहुत सारे तरीके हैं, जैसे कंक्रीट ऑटोमेटिक मशीन से बनाई जाती है। सेकंड, आप देख सकते हैं कि कुछ इस तरीके से मिक्सर से बनाई जाती है। और थर्ड और सबसे पुराने मेथड की बात करें तो आप देख सकते हैं कि कुछ इस तरीके से हैंडमेड कंक्रीट बनाई जाती है, जिसमें लेबर द्वारा कंक्रीट में उपस्थित सभी मटेरियल को मिक्स किया जाता है। उसके बाद इसमें वाटर डालकर कंक्रीट को तैयार किया जाता है। तो इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि यदि आप हैंडमेड कंक्रीट बना रहे हैं तो आपको कंक्रीट बनाते समय किन किन बातों का ध्यान देना चाहिए जिससे आपकी कंक्रीट पर्याप्त मजबूत बने। वीडियो पूरा देखने के बाद आपको ये 100% पता चल जाएगा कि कंक्रीट बनाते समय आपको किन किन बातों का ध्यान देना चाहिए। तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। वीडियो की शुरुआत करने से पहले आप सभी से बस छोटी सी रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ वीडियो को लाइक कर लीजिए और यदि आप इस चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन प्रेस कर लीजिए, जिससे आगे आने वाली अच्छी अच्छी वीडियो की नोटिफिकेशन आप सभी को मिलती रहे। तो आप देख सकते हैं कि हैंडमेड कंक्रीट बनाने के लिए किसी साफ सुथरे प्लेटफॉर्म पर सीमेंट, सैंड और एग्रीगेट को रखकर कुछ इस तरीके से मिक्स किया जाता है। मिक्स करने के बाद इसमें वाटर फिलअप किया जाता है और सीमेंट, सैंड, एग्रीगेट और वाटर को मिक्स करके कुछ इस तरीके से कंक्रीट बना ली जाती है। बट इस कंक्रीट को बनाते समय कुछ पॉइंट का आपको जरूर से जरूर ध्यान देना चाहिए, नहीं तो आपकी जो कंक्रीट है वो पर्याप्त मजबूत नहीं होगी। और यदि आप एक अच्छी कंक्रीट से घर नहीं बनाएंगे तो आपका घर कमजोर हो जाएगा। और यदि आप किसी कंपनी में वर्क करने के दौरान एक अच्छी कंक्रीट नहीं बनाएंगे तो उस सिचुएशन में आपकी जॉब जा सकती है और इसके साथ साथ आपकी सीनियर से आपको डांट भी पड़ सकती है। साइट पर बहुत सारे सिविल इंजीनियर सही से कंक्रीट नहीं बनाते, जिसका दुष्परिणाम ये होता है कि उन बेचारों को डांट सुननी पड़ती है या फिर उनकी जॉब चली जाती है। तो चलिए एक एक पॉइंट हम आपको बताते हैं कि कंक्रीट बनाते समय आपको किन किन बातों का जरूर से जरूर ध्यान देना चाहिए। तो हैंडमेड कंक्रीट बनाने के लिए यदि हम फर्स्ट पॉइंट की बात करें तो आपको कंक्रीट बनाते समय सबसे पहले ये देखना है कि आपको डायरेक्ट ज़मीन पर कंक्रीट नहीं बनानी है, यानी कि कंक्रीट बनाने की जो सरफेस हो वो बिल्कुल ठोस होनी चाहिए। आप कच्ची ज़मीन पर कभी भी कंक्रीट को नहीं बनाएंगे। सेकेंड पॉइंट की बात करें तो कंक्रीट बनाने के लिए जो आप एग्रीगेट यूज कर रहे हैं उसमें किसी भी तरह की मिट्टी नहीं होनी चाहिए। आपने देखा होगा कि कभी कभी बारिश के समय में एग्रीगेट यानी कि गिट्टी में कीचड़ वगैरह लग जाता है और बहुत सारे मिस्त्री जो है उसी कीचड़ युक्त गिट्टी को कंक्रीट बनाने में यूज कर लेते हैं। तो ऐसा आपको बिल्कुल नहीं करना है। यदि आपकी गिट्टी में कीचड़ वगैरह लगा हुआ है तो उसकी आप साफ सफाई करने के बाद ही कंक्रीट में यूज करेंगे, क्योंकि कंक्रीट बनाते समय यदि कंक्रीट के अंदर किसी भी तरह से मिट्टी जाएगी तो आपके कंक्रीट को कमजोर कर देगी। तो इन्हीं बातों का ध्यान रखते हुए आपको कंक्रीट बनाना शुरू करना है।
तो कंक्रीट बनाने के लिए आप जिस अनुपात में कंक्रीट बनाने वाले हो, यानी कि जिस रेशियो में कंक्रीट बनाने वाले हो, 1:4 या फिर 1 1/2 3 या फिर 1 1 2, आप जिस अनुपात में कंक्रीट बनाने वाले हो उस अनुपात में आप एग्रीगेट और सैंड यानी कि गिट्टी और रेत लेने के बाद लास्ट में आप कुछ इस तरीके से सीमेंट को डालेंगे और सीमेंट को डालने के बाद आप देख सकते हैं कि आपको फावड़े से कुछ इस तरीके से सीमेंट, सैंड और एग्रीगेट की मिक्सिंग करनी है। और मिक्सिंग करते समय आपको इस बात का ध्यान देना है कि आपको तब तक मिक्सिंग करनी है जब तक कि सीमेंट, सैंड और एग्रीगेट का जो मिक्सचर है वो पूरी तरह आपको सीमेंट के कलर में ना दिखे। और सीमेंट, सैंड, एग्रीगेट को अच्छे से मिक्स करने के लिए एक मानक बनाया गया है कि आपको सूखे मसाले को कम से कम 3 बार मिक्स करना है। यानी कि सीमेंट, सैंड, एग्रीगेट लेने के बाद आप एक बार मिक्स करेंगे, एक बार मिक्स होने के बाद आप दोबारा मिक्स करेंगे और दोबारा मिक्स करने के बाद आप दोबारा मिक्स करेंगे। तो 3 बार आपको मिक्स करना है। यदि आप 3 बार मिक्स करेंगे सूखे मसाले को तो सीमेंट, सैंड, एग्रीगेट बहुत ही अच्छे से मिक्स हो जाएगा। अच्छे से मिक्स करने के बाद नेक्स्ट स्टेप में आपको बीच में होल करना है, यानी कि बीच में थोड़ा थोड़ा आपको गड्ढा सा कर देना है। बीच में गड्ढा करने के बाद नेक्स्ट स्टेप में आपको वाटर यानी कि पानी डालना है और पानी डालने के बाद आप देख सकते हैं कि आपको कुछ इस तरीके से मिक्स कर देना है। आपकी कंक्रीट बहुत ही अच्छे से बनकर तैयार हो जाएगी। सो उम्मीद है आपको बहुत ही अच्छे से समझ में आ गया होगा कि कंक्रीट बनाते समय आपको किन किन बातों का ध्यान देना चाहिए। यदि आपको वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए। अपना ख्याल रखिए और अपने मम्मी पापा का अपने से भी ज़्यादा ख्याल रखिए। इसी भाव के साथ आप सभी से विदा लेते हैं। धन्यवाद।